नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का rankers gk यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम हिंदी के प्रमुख कवि व उनकी रचनाएं से संबंधित जितने भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में बन सकते हैं वे सभी क्वेश्चन इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। और इस क्लास के अंदर आपको एक डिफरेंट चीज देखने के लिए मिलेगी। मैंने रचनाओं के साथ साथ कवियों के उपनाम से संबंधित भी क्वेश्चन इसी वीडियो में शामिल किए हुए हैं, क्योंकि कई बार कवियों के उपनाम से भी प्रश्न एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो इसलिए हम उस चीज को भी मिस नहीं करना चाहते। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की क्लास की। पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने दिया गया है, हिंदी के सर्वप्रथम प्रकाशित पत्र का नाम क्या है? तो हिंदी का जो सबसे पहला पत्र था उसका नाम था उदंड मार्तंड। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब बात कर लेते हैं इसके संपादन की व इसके संपादक की। तो उदंड मार्तंड जो पत्र था इसका संपादन कोलकाता से हुआ करता था। और अगर आपसे पूछता है कि इसके संपादक कौन थे तो इसके संपादक थे पंडित जुगल किशोर शुक्ल। तो इतना फैक्ट आपको उदंड मार्तंड से पता होना ही चाहिए। दोस्तों very very most important question है, कई बार पिछली परीक्षाओं में भी पूछा जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, हिंदी के प्रथम गद्यकार कौन है? तो हिंदी के जो पहले गद्यकार है उनका नाम है Lallu Lal. Option number B इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर बात करूं मैथिली शरण गुप्त की, तो ये जो मैथिली शरण गुप्त है इन्हें हिंदी का प्रथम राष्ट्रकवि भी कहा जाता है। बात करूं हिंदी के प्रथम गद्यकार की, तो हिंदी के प्रथम गद्यकार हो जाते हैं लल्लू लाल। हिंदी का प्रथम कवि किसे कहा जाता है? तो प्रथम कवि के रूप में सरहपा को माना गया है। आधुनिक हिंदी के जनक किसे माना जाता है? तो आधुनिक हिंदी के जनक आपके और कोई नहीं, भारतेंदु हरिश्चंद्र जी को माना गया है। ये चीज आपको ध्यान रखनी है। दोस्तों मैंने क्वेश्चंस के साथ साथ कुछ अन्य फैक्ट भी इसमें शामिल किए हुए हैं, उन फैक्ट को भी आप साथ के साथ ही नोट करके चलना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी साहित्य के आरंभिक काल को आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने क्या कहा है? तो दोस्तों बहुत से लेखकों के द्वारा हिंदी साहित्य के आरंभिक काल के भिन्न भिन्न नाम दिए गए हैं, एक बार उन सभी को देख लेते हैं। जैसे कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने आरंभिक काल को वीरगाथा काल का नाम दिया है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब अगर बात करूं जॉर्ज ग्रियर्सन ने आधुनिक काल को क्या कहा, तो जॉर्ज ग्रियर्सन के द्वारा आरंभिक काल को चारण काल कहा गया। मिश्र बंधुओं के द्वारा आरंभिक काल को प्रारंभिक काल कहा गया। आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी जी के द्वारा इसे बीज वपन काल नाम दिया गया और आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के द्वारा इसे वीरगाथा काल कहा गया। वहीं पर पंडित राहुल सांकृत्यायन के द्वारा इसे सिद्ध सामंत काल भी कहा गया है। तो आधुनिक काल या आरंभिक काल के इतने नाम काफी ज्यादा चर्चाओं में रहे हैं, पिछली कुछ परीक्षाओं में भी ये नाम पूछे गए हैं, तो इसलिए मैंने एक साथ आपको ये सभी नाम कवर करा दिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, हिंदी भाषा किस लिपि में लिखी जाती है? तो वेरी वेरी इजी क्वेश्चन है और very very most important question है। हिंदी भाषा की जो लिपि है वो है आपकी देवनागरी लिपि। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब हिंदी भाषा की लिपि तो देवनागरी है, लेकिन देवनागरी लिपि का विकास किस लिपि से हुआ है? तो आप कहोगे सर ब्राह्मी लिपि से हुआ है। अब बात कर लेते हैं कुछ भाषाएं व उनकी लिपियों से संबंधित प्रश्नों की, जैसे कि पंजाबी भाषा। पंजाबी भाषा की लिपि हो जाती है गुरुमुखी। सौराष्ट्र भाषा की लिपि हो जाती है सौराष्ट्री। उर्दू भाषा की लिपि हो जाती है फारसी। अंग्रेजी भाषा की लिपि हो जाती है रोमन लिपि और हिंदी की हो जाती है देवनागरी लिपि। और नेपाली भाषा की लिपि भी देवनागरी लिपि ही हो जाती है। तो इसलिए आपको ये सभी फैक्ट ध्यान रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देवनागरी लिपि का विकास क्रम क्या है, अर्थात देवनागरी लिपि जो बनी है वो किस किस से मिलकर बनी है। तो सबसे पहले तो आपको बता दूं, सबसे पहले बनी थी ब्राह्मी लिपि, ब्राह्मी लिपि के बाद आई गुप्त लिपि, गुप्त लिपि के बाद आई कुटिल लिपि और कुटिल लिपि के बाद बनी थी देवनागरी लिपि। इसलिए देवनागरी लिपि का जो उद्गम माना जाता है वो ब्राह्मी लिपि से माना जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। चिंतामणि के रचयिता कौन है? Very very most important question है। चिंतामणि के जो रचयिता हैं उनका नाम है Ramchandra Shukla. Option number C इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। और रामचंद्र शुक्ल के बारे में कुछ अन्य फैक्ट भी है, वो भी एक बार देख लेते हैं। रामचंद्र शुक्ल जी ने ही आधुनिक काल को वीरगाथा काल भी कहा है और हिंदी साहित्य के रचयिता भी माने जाते हैं रामचंद्र शुक्ल ही। महावीर प्रसाद द्विवेदी की अगर बात करूं तो महावीर प्रसाद द्विवेदी जी के नाम पर ही द्विवेदी युग का नाम रखा गया है। बात करूं जयशंकर प्रसाद जी की तो जयशंकर प्रसाद जो है ये छायावाद युग के प्रवर्तक भी माने जाते हैं। दोस्तों आगे इनसे संबंधित मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन दिए गए हैं तो उनको भी एक बार देख लेते हैं। जैसे कि जब जब होए धर्म की हानि बाढ़े असुर अभिमानी, इस पंक्ति के रचनाकार कौन है? तो इस पंक्ति को तुलसीदास जी के द्वारा लिखा गया है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब जब बात तुलसीदास जी की हुई है तो तुलसीदास जी की कुछ अन्य रचनाओं को भी यहीं पर देख लेते हैं, जैसे गीतावली, दोहावली व बरवे रामायण। ये तीनों रचनाएं तुलसीदास जी की हो जाती हैं। तीनों पिछली बार एग्जाम में पूछी जा चुकी हैं। और दो क्वेश्चन, इंदु पत्रिका के संपादक का क्या नाम है? Very very most important question हो जाता है। इंदु पत्रिका के संपादक का नाम हो जाता है जयशंकर प्रसाद। और अगर आपको ऑप्शन में मिलता है अंबिका प्रसाद गुप्त तो आप इसको भी लगा सकते हैं। दोस्तों इन दोनों ऑप्शन में से एक ही ऑप्शन आपको वहां पर दिखाई देगा क्योंकि ये दोनों आपस में मामा भांजे हैं। सबसे पहले इस इंदु पत्रिका का संपादन जयशंकर प्रसाद जी के द्वारा किया गया था, लेकिन बाद में इसका संपादन जो है वो अंबिका प्रसाद गुप्त जी ने करा था। तो ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अधिकतर भारतीय भाषाओं की लिपियों का विकास किस प्राचीन लिपि से हुआ है? तो अधिकतर जितनी भी भारतीय भाषाएं हैं सभी भाषाओं की लिपियों का विकास ब्राह्मी लिपि से ही हुआ है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
वीर गाथा काल के सर्वश्रेष्ठ कवि कौन माने जाते हैं? तो very very most important question हो जाता है। वीर गाथा काल के जो सर्वश्रेष्ठ कवि माने गए हैं वे हैं चंद्रबरदाई। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। दोस्तों चंद्रबरदाई वही कवि है जिन्होंने पृथ्वीराज रासो की भी रचना की है। पृथ्वीराज रासो के अंदर इन्होंने पृथ्वीराज चौहान के चरित्र का वर्णन किया है और ये वीर गाथा काल के एक कवि हो जाते हैं। बात करूं विद्यापति की तो विद्यापति को ही मैथिल कोकिल के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि इन्होंने अपनी सभी रचनाएं मैथिली भाषा में की है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कबीरदास जी की भाषा क्या थी? तो very very most important question हो जाता है ये भी। कबीरदास जी की भाषा थी पंचमेल खिचड़ी, या इसे ही आप सधुक्कड़ी के नाम से भी जानते हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। और कबीरदास जी की सबसे प्रसिद्ध रचनाएं हैं वे हैं साखी सबद रमैनी। उम्मीद करूंगा आपने ये सभी क्वेश्चन अच्छे से रिवाइज कर लिए होंगे। दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैंने एक एक क्वेश्चन वो रखा है जो कि पिछले कुछ एग्जाम्स में पूछे भी जा चुके हैं और जो बार बार रिपीट होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्रसाल दशक किसकी रचना है? तो ये जो छत्रसाल दशक है ना मेरे दोस्त, ये भूषण जी की एक रचना हो जाती है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है।
भूषण जी की ही एक अन्य रचना है जिसका नाम है शिवा बावनी। विद्वानों ने भूषण जी के छह ग्रंथ माने हैं जिनके नाम है शिवराज भूषण, शिवा बावनी, छत्रसाल दशक, भूषण उल्लास, भूषण हजारा व दूषणो उल्लास। अगर बात करूं केशवदास जी की, तो केशवदास जी की रचना का नाम है रसिक प्रिया। और केशवदास जी एक ऐसे कवि हैं जिन्हें कठिन काव्य का प्रेत या हिंदी का प्रेत भी माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। पल्लव के रचयिता कौन है? वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट रचना है। पल्लव के रचयिता हो जाते हैं Sumitra Nandan Pant. Option number A इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। सुमित्रा नंदन पंत की कुछ अन्य रचनाएं भी हैं, वे भी यहीं पर देख लेते हैं, जैसे कि चिदम्बरा, पल्लव, कला और बूढ़ा चांद, लोकायतन, चिदम्बरा, सत्यकाम। बात करूं सुमित्रा नंदन पंत के अन्य नाम की, तो इन्हीं को ही प्रकृति का सुकुमार कवि भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छायावाद के प्रवर्तक का क्या नाम है? तो ये क्वेश्चन मैंने आपको पहले भी बताया था। छायावाद के प्रवर्तक का नाम हो जाता है जयशंकर प्रसाद। जयशंकर प्रसाद जी को ही छायावाद का प्रवर्तक कवि भी माना जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब छायावाद युग के चार जो सुप्रसिद्ध कवि हैं जो कि हर एग्जाम में पूछे ही जाते हैं, वे भी एक बार आपको यहीं पर बता देता हूं, जैसे कि महादेवी वर्मा, जयशंकर प्रसाद, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला और रामकुमार वर्मा। ये चार कवि ऐसे हैं जो कि छायावाद के चार स्तंभ कहे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। प्रगतिवाद उपयोगितावाद का दूसरा नाम है, यह कथन किसका है? तो ये कथन जो है वो नंद दुलारे वाजपेयी जी के द्वारा दिया गया था। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रेमचंद के अधूरे उपन्यास का क्या नाम है? तो प्रेमचंद का जो एक अधूरा उपन्यास है उसका नाम है मंगलसूत्र। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। लेकिन ये तो बात थी अधूरे उपन्यास की, हमें प्रेमचंद जी के प्रथम उपन्यास का नाम भी पता होना चाहिए। तो इनका प्रथम उपन्यास था सेवा सदन, अधूरा उपन्यास था मंगलसूत्र, और जो उपन्यास इनका अंग्रेजों के द्वारा जब्त किया गया था उसका नाम था सोजे वतन। ये सभी फैक्ट आपके एग्जाम की दृष्टि से काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, तो एक को भी मिस मत करना। नेक्स्ट क्वेश्चन, रामधारी सिंह दिनकर को किस कृति पर भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त हुआ था? तो रामधारी सिंह दिनकर जी को इनकी उर्वशी नामक कृति पर भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार भी प्राप्त हो चुका है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। करो सुमित्रा नंदन पंत को किस कृति पर मिला? तो सुमित्रा नंदन पंत को चिदम्बरा के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया था। वहीं पर महादेवी वर्मा को यामा कृति के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हिंदी साहित्य के इतिहास के सर्वप्रथम लेखक का क्या नाम है? तो हिंदी साहित्य के इतिहास के जो सर्वप्रथम लेखक माने जाते हैं उनका नाम हो जाता है Acharya Ramchandra Shukla. Option number C इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। हिंदी भाषा का इतिहास फ्रेंच भाषा में किसने लिखा था? तो फ्रेंच भाषा में लिखने वाले हो जाते हैं गार्सद तासी। और इन्होंने फ्रेंच भाषा के अंदर हिंदी भाषा के इतिहास को क्या नाम दिया? तो इसका नाम था इस्तवार द लिटरेयर एंदुई ए हिंदुस्तानी। हिंदी साहित्य का प्रथम इतिहास नामक ग्रंथ जो है वो फ्रेंच भाषा में गार्सद तासी के द्वारा ही लिखा गया था। यह ग्रंथ इन्होंने अठारह सौ उनतालीस में प्रकाशित किया था। बात करूं आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी की, तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल के द्वारा लिखे गए हिंदी साहित्य के इतिहास के ग्रंथ का नाम हिंदी साहित्य का इतिहास ही रखा गया था, जिसका प्रकाशन उन्नीस के अंदर कर दिया गया था। बात करूं शिव सिंह सेंगर जी की, तो शिव सिंह सेंगर जी के द्वारा लिखा गया हिंदी साहित्य का नाम शिव सिंह सरोज रखा गया था, जिसका प्रकाशन वर्ष अठारह सौ तिरासी रखा गया है। तो इतना फैक्ट आपको हिंदी साहित्य के इतिहास के बारे में पता रखना है। पिछले कुछ एग्जाम्स में तीनों ही लेखकों से क्वेश्चन पूछे गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, पद्मावत किसकी रचना है? तो पद्मावत जो है ये मलिक मोहम्मद जायसी की एक रचना हो जाती है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। इनकी कुछ अन्य रचनाएं भी हैं, जैसे कि पद्मावत, अखरावट, आखिरी कलाम। पद्मावत नामक रचना को ही मलिक मोहम्मद जायसी के द्वारा अवधी भाषा में लिखा गया है। यह चीज भी आपको पता रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बैताल पचीसी के रचनाकार कौन है? तो एक तो रचना है बैताल पचीसी, एक रचना है प्रेम पचीसी। बैताल पचीसी की अगर बात करूं तो इसको सुरीति मिश्र जी के द्वारा लिखा गया है, और प्रेम पचीसी की अगर बात करूं इसको प्रेमचंद्र जी के द्वारा लिखा गया है। दोनों ही रचना अलग अलग हैं, दोनों के लेखक अलग अलग हैं, दोनों को आपको अलग अलग रूप से ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तरनी तनुजा तट तमाल तरुवर बहुछाए प्रस्तुत पंक्ति के रचयिता कौन है? तो इस पंक्ति को अक्सर आपने अलंकार में यूज होता हुआ देखा होगा। इस पंक्ति के रचनाकार कौन है आपसे ये पूछा है। तो इस पंक्ति के रचनाकार है भारतेंदु हरिश्चंद्र, जिन्हें आधुनिक हिंदी का जनक भी माना जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। और इसी के अनुसार जब आपसे ये लाइन पूछ ली गई है कि तरनी तनुजा तट तमाल तरुवर बहुछाए, इसमें कौन सा अलंकार हो जाता है, तो इसमें आपका अनुप्रास अलंकार हो जाता है। आधुनिक हिंदी के जनक किसे माना जाता है? तो आधुनिक हिंदी के जनक है भारतेंदु हरिश्चंद्र। हिंदी साहित्य की आत्मा किसे माना जाता है? तो हिंदी साहित्य की आत्मा कहा जाता है माखनलाल चतुर्वेदी जी को। और हिंदी के राष्ट्रकवि किसे माना जाता है? तो हिंदी के राष्ट्रकवि माने जाते हैं रामधारी सिंह दिनकर। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। भारत भारती नामक काव्य के रचनाकार कौन है? तो भारत भारती नामक काव्य के रचनाकार हो जाते हैं Maithili Sharan Gupt. Option number C इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। मैथिली शरण गुप्त जी की कुछ अन्य रचनाएं काफी सुप्रसिद्ध रचनाएं हैं, जैसे कि जयद्रथवध, यशोधरा व भारत भारती। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। दोहाकोश के रचयिता कौन है? तो दोहाकोश के रचयिता है सरहपा। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। सरहपा वही कवि हैं जिन्हें हिंदी का प्रथम कवि भी माना गया है। हिंदी के प्रथम आदि कवि कौन है? तो हिंदी के प्रथम आदि कवि हैं स्वयंभू और हिंदी के प्रथम कवि है सरहपा। दोनों में ही डिफरेंस है, दोनों को आपको अच्छे से ध्यान से देखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रेम सागर के रचनाकार कौन है? तो मेरे दोस्त प्रेम सागर के रचनाकार हैं Lallu Lal. Option number C इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। हिंदी के प्रथम गद्यकार भी लल्लू लाल को ही माना जाता है, ये चीज भी आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। पंच परमेश्वर नामक कहानी के लेखक कौन है? तो ये जो पंच परमेश्वर नामक कहानी है इसको प्रेमचंद्र जी के द्वारा लिखा गया था। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। बात करूं प्रेमचंद्र जी की कुछ अन्य रचनाओं की, तो ईदगाह, कफन, पंच परमेश्वर, सेवा सदन व गबन व गोदान, ये सभी रचनाएं प्रेमचंद जी की सुप्रसिद्ध रचनाएं हो जाती हैं। सारी ही रचनाएं काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, जन्मेजय का नागयज्ञ किसकी एक कृति है? तो ये जो जन्मेजय का नागयज्ञ है ये जयशंकर प्रसाद जी की एक कृति हो जाती है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब बात करूं जयशंकर प्रसाद जी की कुछ अन्य रचनाओं की, तो इनकी कुछ अन्य रचनाएं हो जाती हैं झरना, कंकाल, इरावती, स्कंदगुप्त या कामायनी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
तोड़ती पत्थर कविता के कवि कौन है? तो तोड़ती पत्थर नामक कविता के कवि हो जाते हैं Suryakant Tripathi Nirala. Option number C इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हार की जीत नामक कहानी के रचनाकार कौन है? तो हार की जीत नामक कहानी को सुदर्शन जी के द्वारा लिखा गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रानी केतकी की कहानी के रचयिता कौन है? तो रानी केतकी की कहानी के रचयिता हो जाते हैं Insha Allah Khan. Option number D इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिव शंभू के चिट्ठे के रचनाकार कौन है? तो इस रचना को बाल मुकुंद गुप्त जी के द्वारा लिखा गया है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रसिक प्रिया के रचयिता कौन है? तो रसिक प्रिया नामक रचना के रचयिता हो जाते हैं केशवदास, जिन्हें कठिन काव्य का प्रेत भी कहा जाता है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। केशवदास जी की कुछ अन्य रचना है कवि प्रिया, रतन बावनी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। रामचरित मानस की भाषा क्या है? अर्थात रामचरित मानस की जो भाषा है वो है आपकी अवधी भाषा। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। और आपको रामचरित मानस के बारे में कुछ फैक्ट भी बता देता हूं, जैसे कि रामचरित मानस श्री राम के चरित्र पर वर्णित की गई है, जिसके रचयिता तुलसीदास जी हो जाते हैं। और रामचरित मानस के अंदर कुल सात कांड को दर्शाया गया है, जिनमें से सबसे बड़ा कांड हो जाता है बालकांड और सबसे छोटा कांड है किष्किंधा कांड। ये फैक्ट आपको ध्यान रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भूषण किस रस के कवि हैं? तो कवि भूषण जो हैं ये आपके वीर रस के कवि हो जाते हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। भूषण की कुछ अन्य रचनाएं भी हैं, जैसे कि छत्रसाल दशक और शिवा बावनी। ये वीर रस के एक कवि हैं, ये चीज आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हिंदी का आदि कवि किसे माना जाता है? तो मैंने आपको इस क्लास के स्टार्टिंग में ही ये क्वेश्चन कराया था कि हिंदी का आदि कवि जो है वो सरहपा को माना जाता है। ऑप्शन नंबर बीस का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। हिंदी का प्रथम कवि भी सरहपा को ही माना जाता है। और अपभ्रंश का कवि किसे माना जाता है? तो अपभ्रंश का कवि अगर आपसे पूछे तो आपका आंसर हो जाएगा पुष्पदंत। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हिंदी पत्रिका कादम्बनी के संपादक कौन है? तो कादम्बनी के संपादक हो जाते हैं Rajendra Awasthi. Option number A इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कवि कालिदास की अभिज्ञान शाकुंतलम का हिंदी अनुवाद किसने किया है? तो अभिज्ञान शाकुंतलम का हिंदी अनुवाद राजा लक्ष्मण जी के द्वारा किया गया है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। वैसे अगर अभिज्ञान शाकुंतलम किसकी रचना है, अगर ये क्वेश्चन आपसे पूछता है तो यह रचना कवि कालिदास जी की एक रचना हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। किस काल को स्वर्ण काल कहा जाता है? तो इनमें से किस काल को स्वर्ण काल कहा जाता है? तो भक्ति काल को ही स्वर्ण काल का दर्जा दिया गया है। ऑप्शन नंबर बीस का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हिंदी गद्य का जन्मदाता किसको माना जाता है? तो इन सभी में से हिंदी गद्य के जन्मदाता भारतेंदु हरिश्चंद्र को ही माना जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूरदास के गुरु कौन थे? तो आप सभी को पता होगा सूरदास जो हैं वो जन्मांध थे, अर्थात जन्म से ही अंधे थे। तो इनके गुरु हो जाते हैं वल्लभाचार्य। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। इनकी खुद की जो रचनाएं हैं वे हैं साहित्य लहरी, सूरसागर। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। कामायनी किस प्रकार का ग्रंथ है और इसकी रचना किसने की थी, आपको यह भी बताना है। तो सबसे पहले तो बता दूं, कामायनी आपका एक महाकाव्य हो जाता है और इसके जो रचयिता हैं वे हैं जयशंकर प्रसाद। नेक्स्ट क्वेश्चन, गागर में सागर भरने का कार्य किस कवि के द्वारा किया गया है? तो गागर में सागर भरने का कार्य कवि बिहारी ने किया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्यापति की पदावली की भाषा क्या है? अर्थात विद्यापति की जो पदावली है इसकी भाषा जो है वो मैथिली भाषा रखी गई है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है, क्योंकि विद्यापति को मैथिल कोकिल के नाम से पुकारा जाता है, क्योंकि इन्होंने अपनी सभी रचनाओं को मैथिली भाषा के अंदर लिखा है, इसीलिए इन्हें मैथिल कोकिल के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। उग्र कवि के नाम से किसे जाना जाता है? तो उग्र कवि के नाम से पांडे बेचन शर्मा जी को माना जाता है। ऑप्शन नंबर बीस का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहारी किस राजा के दरबारी कवि थे? तो कवि बिहारी जो है ये जयसिंह के दरबारी कवि थे। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शेष कादम्बरी किसकी रचना है? तो एक रचना तो है कादम्बरी, एक रचना है शेष काद, एक रचना है शेष कादम्बरी। दोनों अलग अलग रचनाएं हैं, दोनों के लेखक अलग अलग हैं। तो शेष कादम्बरी की अगर बात करूं तो ये आपकी अलका सरावगी की एक रचना हो जाती है, और कादम्बरी की अगर बात करूं तो इसको बाणभट्ट जी के द्वारा लिखा जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राग दरबारी उपन्यास के रचयिता कौन है? तो राग दरबारी जो ये उपन्यास है इसके रचयिता हो जाते हैं श्रीलाल शुक्ल। ऑप्शन नंबर बीस का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पूस की रात किसकी रचना है? तो पूस की रात हो या मंगल सूत्र हो, दोनों रचनाएं आपकी प्रेमचंद जी की हो जाती हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। प्रेमचंद जी का जो प्रथम उपन्यास है उसका नाम है सेवा सदन। अधूरा उपन्यास कौन सा है? मंगलसूत्र। और अंग्रेजों के द्वारा जब्त उपन्यास कौन सा है? वो है सोजे वतन। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। ध्रुव स्वामिनी नाटक के रचयिता कौन हो जाते हैं? तो ध्रुव स्वामिनी नामक नाटक के रचयिता हो जाते हैं Jaishankar Prasad. Option number C इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आत्मनिर्भरता निबंध के रचनाकार कौन है? आत्मनिर्भरता नामक निबंध के रचनाकार हो जाते हैं बालकृष्ण भट्ट। ऑप्शन नंबर बीस का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गंगा छवि वर्णन कविता के रचनाकार कौन है? तो गंगा छवि वर्णन नामक कविता के रचनाकार हो जाते हैं Bharatendu Harishchandra. Option number C इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ज्ञानमार्गी शाखा के कवियों को किस नाम से पुकारा जाता है? तो ज्ञानमार्गी नामक शाखा के कवियों को संत कवि के नाम से पुकारा जाता है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अपभ्रंश का वाल्मीकि किसे कहा जाता है? तो अपभ्रंश का वाल्मीकि स्वयंभू को माना जाता है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चंद्र चंद्र बरदाई किसके दरबारी कवि थे? तो ये जो चंद्र बरदाई थे ना मेरे दोस्त, ये पृथ्वीराज चौहान के दरबारी कवि थे और इन्हीं के द्वारा ही पृथ्वीराज रासो की भी रचना की गई है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रीतिकाल का वह कौन सा कवि है जो अपनी मात्र एक कृति से हिंदी साहित्य में अमर हो गया है? तो रीतिकाल के ऐसे कवि का नाम हो जाता है कवि बिहारी, जिन्होंने अपनी एक कविता से हिंदी साहित्य में अमर होने का स्थान प्राप्त कर लिया है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। कठिन काव्य का प्रेत किस कवि को माना जाता है? तो मैंने आपको इस क्लास की स्टार्टिंग में ही यह क्वेश्चन बताया था कि कवि केशवदास को कठिन काव्य का प्रेत भी कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी यहां पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकृति के सुकुमार कवि किसे कहा जाता है? तो प्रकृति के सुकुमार कवि के रूप में सुमित्रा नंदन पंत जी को जाना जाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक भारतीय आत्मा किस कवि को कहा जाता है? तो एक भारतीय आत्मा के नाम से सुमित्रा नंदन पंत जी को ही जाना जाता है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। हिंदी का कलाधर किसे कहा जाता है? तो कलाधर के नाम से जयशंकर प्रसाद जी को जाना जाता है। यह चीज आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कथा सम्राट किसे कहा जाता है? तो कथा सम्राट अर्थात हिंदी का जो कथा सम्राट है वो प्रेमचंद जी को माना जाता है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। और प्रेमचंद को ही उपन्यासों का प्रणेता भी माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, त्यागपत्र उपन्यास किसकी एक रचना है? तो ये जो त्यागपत्र उपन्यास है ना मेरे दोस्त, ये जैनेन्द्र कुमार की एक रचना हो जाती है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मजदूरी और प्रेम निबंध के रचनाकार कौन है? तो मजदूरी और प्रेम नामक निबंध के रचनाकार हो जाते हैं Sardar Puran Singh. Option number A इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खड़ी बोली के सर्वप्रथम लोकप्रिय कवि कौन माने जाते हैं? तो खड़ी बोली के जो सर्वप्रथम लोकप्रिय कवि माने जाते हैं उनका नाम है अयोध्या सिंह उपाध्याय, इन्हें आप हरिऔध के नाम से भी जानते हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। बात करूं खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य कौन सा हो जाता है, तो वह है प्रिय प्रवास, और इसकी भी रचना अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध के द्वारा ही की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसे साहित्य अकादमी पुरस्कार मिल चुका है? तो जैसे कि आप सभी लोग जानते होंगे, नामवर सिंह को साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है। ना ही तो प्रेमचंद को मिला, ना ही निराला को मिला और ना ही भारतेंदु हरिश्चंद्र को मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, संसद से सड़क तक काव्य के रचनाकार कौन है? तो ये जो संसद से सड़क तक नामक काव्य है इसके रचनाकार हो जाते हैं Shrikant Verma. Option number B इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट और आज का लास्ट क्वेश्चन है, हिंदी साहित्य में प्रयोगवाद के प्रवर्तक का नाम क्या है? तो हिंदी साहित्य के अंदर प्रयोगवाद के प्रवर्तक का नाम हो जाता है अज्ञेय। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। दोस्तों उम्मीद करूंगा आपने एक एक रचना को अच्छे से रिवाइज किया होगा। आपको एक क्लास कैसी लगी है आपको कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है, और यदि आपको एक क्लास पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को लाइक अवश्य करें तथा अपने अन्य दोस्तों तक भी शेयर जरूर करें। और इसी तरह की मोस्ट इंपोर्टेंट क्लासेस को पाने के लिए आप rankers gk यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। हम मिलेंगे नेक्स्ट किसी वीडियो में। Thank you so much for watching this video. जय हिंद, जय भारत। इस वीडियो की पीडीएफ प्राप्त करने के लिए आप rankers gk नामक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है।